हेलो साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल Examgarh में। साथियों, आज हम झील के पार्ट टू पर चर्चा करेंगे। जो बचे हुए क्वेश्चन हैं आज इसी वीडियो में कवर हो जाएंगे झील पर। साथियों, यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आइए साथियों, हम अपना पहला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? हमें यह बताना है कि जो भूमि से मिला हुआ सागर है वह कौन सा सागर है। तो विकल्प नंबर ए हमारा है लाल सागर, विकल्प नंबर बी हमारा है तिमोर सागर, विकल्प नंबर सी है उत्तरी सागर और विकल्प नंबर डी हमारा अरल सागर। तो साथियों, इसका हमारा विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि अरल सागर जो है हमारा वह भूबद्ध सागर है। आइए साथियों, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। यानी कि हमें यह बताना है कि अफ्रीका महाद्वीप जो है उसकी सबसे बड़ी झील कौन सी है। तो विकल्प नंबर ए हमारा विक्टोरिया, विकल्प नंबर बी न्यास, विकल्प नंबर टंगानिका और विकल्प नंबर डी हमारा है चाड। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि जो विक्टोरिया झील है वह अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। हमसे पूछ सकता है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तब भी हमें विक्टोरिया बताना है, या कभी-कभी ऐसे पूछ लिया जाता है विक्टोरिया झील किस महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, तब भी हमें अफ्रीका बताना है। आइए साथियों, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा हमारा बड़ा है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आइए हम इसे देखते हैं। यूरेशिया के अंतःस्थलीय क्षेत्र में स्थल के मध्य अनेक समुद्र और झील हैं। गत कुछ शताब्दियों में निम्नलिखित में से किसका इतना अधिक संकुचन हुआ है कि वह पर्यावरण विषयक चिंता का कारण है? यानी कि यूरेशिया जो हमारा, उसके अंतःस्थलीय क्षेत्र में अनेक समुद्री झीलें हैं, उनमें से कुछ झीलें जो हैं संकुचित हो जा रही हैं, यानी कि सूखती जा रही हैं, छोटी होती जा रही हैं, तो वह पर्यावरण की चिंता का कारण है। तो हमें बताना है ऐसा कौन सा विकल्प है जो हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो साथियों, पहला विकल्प हमारा है अरल सागर, विकल्प नंबर बी हमारा है बालखस झील, विकल्प नंबर सी हमारा कैस्पियन सागर और विकल्प नंबर डी हमारा है बैकाल झील। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि कैस्पियन सागर जो है यह हमारा यूरेशिया के चिंता का विषय बन चुका है। आइए साथियों, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? हमें यह बताना है इनमें से कौन सा युग्म गलत है, यानी कि कौन सा युग्म मिल नहीं रहा है। पहला विकल्प हमारे ग्रेट बियर कनाडा में स्थित है, मिशिगन यूएसए और ओनेगा ऑस्ट्रेलिया और टिटकाका पेरू या बोलिविया। तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर सी होगा इसका, क्योंकि ओनेगा ऑस्ट्रेलिया में नहीं है। और बाकी हमारे तीन के तीनों विकल्प सही हैं। ग्रेट बियर कनाडा में है, मिशिगन झील यूएसए में है, टिटकाका झील पेरू बोलिविया में है। आइए साथियों हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? हमें यह बताना है कि ईरान की सीमा को कौन सी झील हमारी स्पर्श करती है। तो पहला विकल्प हमारा है कैस्पियन सागर, अरल सागर, बालखश झील या बैकाल झील। तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि कैस्पियन सागर जो है हमारा वह ईरान के सीमा को स्पर्श करता है। आइए साथियों हम अप-, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? किसे पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? पर्ल ऑफ साइबेरिया का मतलब है साइबेरिया का मोती किसे कहा जाता है? पर्ल मीन्स मोती होता है। तो पहला विकल्प हमारा है बैकाल झील, विकल्प नंबर बी है ग्रेट बियर झील, विकल्प नंबर सी हमारा है करदा झील और विकल्प नंबर डी हमारा है लिंक नवर झील। तो साथियों यदि वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाने के हो जाएगा, यानी कि बैकाल झील है जिसे हम पर्ल ऑफ साइबेरिया कहते हैं। आइए साथियों हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। साथियों हमारा अगला प्रश्न है, किस देश की सीमा कैस्पियन झील में नहीं मिलती है? तो विकल्प नंबर ए है अजरबैजान, विकल्प नंबर बी रूस, विकल्प नंबर सी यूक्रेन और विकल्प नंबर डी तुर्कमेनिस्तान। तो कैस्पियन झील हमारी जो है वह यूक्रेन से नहीं मिलती है, तो इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि यूक्रेन। बाकी अजरबैजान और रूस और तुर्कमेनिस्तान से हमारा कैस्पियन झील मिलती है, यानी कि उसकी सीमा से हमारी कैस्पियन झील लगी हुई है। आइए साथियों अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। टनले सेपनाम झील निम्न में से किस देश में स्थित है? टनले सेपनाम झील जो हमारी वह किस देश में स्थित है? थाईलैंड, कंबोडिया, इंडोनेशिया या लाओस। तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि कंबोडिया। टनले सेप नाम झील जो हमारी है वह कंबोडिया में स्थित है।
आइए साथियों, हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पृथ्वी पे सबसे गहरा स्थल है। हमें यह बताना है कि पृथ्वी पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल कौन सा है? कैस्पियन सागर, काला सागर, मृत सागर या एंजियन सागर। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि मृत सागर हमारा जो है पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है। आइए साथियों, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, संयुक्त राज्य अमेरिका की बृहद झील का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम क्या है? हमें यह बताना है संयुक्त राज्य अमेरिका जो हमारा देश है उसके बृहद झील का मतलब बड़े झील बड़े झील फैले हुए झीलों का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम क्या है? इसमें विकल्प नंबर हमारा ए है ह्यूरन, मिशिगन, ऑन्टेरियो, सुपीरियर और इरी झील। और विकल्प नंबर बी हमारा है सुपीरियर, ऑन्टेरियो, इरी, मिशिगन और ह्यूरन। और विकल्प नंबर सी हमारा है Ontario, Erie, Huron, Michigan, Superior. और विकल्प नंबर डी हमारा है इरी, ह्यूरन, मिशिगन, ऑन्टेरियो और सुपीरियर। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि ऑन्टेरियो, इरी, ह्यूरन, मिशिगन और सुपीरियर। यही हमारा पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम है, यानी कि विकल्प नंबर सी सही है इसमें। आइए साथियों, हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रसिद्ध अंगुलियोनुमा झील क्षेत्र कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध अंगुलियोनुमा झील क्षेत्र कहाँ स्थित है? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका हमारे अंगुलियोनुमा झील है। आइए साथियों, अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील है। क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील है अरल सागर, कैस्पियन सागर, बैकाल झील या मिशिगन झील। तो साथियों, इसमें हमारा विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर जो है हमारा, वह आयतन और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़े झील है। आइए हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? निम्न में से कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? तो इसमें साथियों हमारा विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि टिटिकाका झील जो है वह हनीमून नाम लेक नाम से जानी जाती है। तो आइए साथियों अपना अगला प्रश्न देखते हैं।
नीचे दिए गए कूट में निम्नलिखित क्षेत्रों फल के सही अवरोही क्रम में अवस्थित कीजिए। यानी कि नीचे चार हमारी झीलें दी गई हैं, उनको क्षेत्रफल के दृष्टि से अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि चार तीन दो एक, यानी कि सबसे बड़ी झील सुपीरियर, उसके बाद विक्टोरिया, फिर बैकाल, फिर ग्रेट बियर। आइए साथियों अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? तो ये यह विकल्प बहुत ही आसान है, इसका विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि कैस्पियन सागर। इस झील पर हमने कई बार चर्चा कर लिया है, इसलिए टाइम वेस्ट न करते हुए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। यदि साथियों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है, इसका भी हमने इसके पहले वीडियो में चर्चा कर लिया है, तो इसका विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि सुपीरियर झील। आइए साथियों अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो साथियों इसमें हमारा विकल्प नंबर सी सही हो जाएगा, बैकाल झील जो है विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है। इन सब प्रश्नों को हमने इसके पहले वाले वीडियो में अपलोड किया हुआ है, इसलिए हम इसका ज़्यादा समय व्यतीत न करते हुए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ जा रहे हैं। विश्व की सर्वाधिक लौड़ी झील है, तो इसका विकल्प नंबर सी सही होगा, यानी कि वान झील जो है हमारी वह विश्व की सर्वाधिक लौड़ी झील है। आइए साथियों हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि हमारा लास्ट प्रश्न होगा। समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है, तो इसका भी विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि मृत सागर जो है हमारी वह समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है। तो साथियों हमारे दो वीडियो में विश्व के सभी प्रमुख झीलों को कवर किया गया होगा। जिन साथियों ने वीडियो पहली वीडियो ना देखी हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पहले वीडियो देखें, फिर उसके बाद इस वीडियो को देखें, आपको झील से आने वाले सभी प्रश्नों को आसानी से हल कर सकते हैं। ठीक है साथियों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा।